हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa Education For Excellence के इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करती हूँ। जैसे कि हम अपने मार्च मिशन में थे एग्जाम सीरीज, ठीक है, तो ये एग्जाम सीरीज का आज एसएसटी का लास्ट टॉपिक है, लास्ट चैप्टर है, ठीक है। इसके बाद आपका पूरा एसएसटी कंप्लीट हो जाएगा। तो आप लोगों ने पूरे इक्कीस अध्याय तैयारी कर लिए, सब कुछ पढ़ लिया। अब देर किस बात की भाई, देरी है सत्रह मार्च की। सत्रह मार्च आए तो बस मैं तो एक एक को हराऊंगा। हम लोगों ने पहले ही बताया था ना, एक एक को राजा, मंत्री, सिपाही सबको हराना है। तो बस पूरा कंप्लीट हो गया। एक सिपाही अध्याय बचा था, उसको भी आज कंप्लीट करके बस अब तो तू कुछ भी कर ले, मैं तो जीतेगा ही। तो यही वही जीतेगा वाला चैप्टर है जिससे पूरी चीजें कंप्लीट हो जाएगी, ठीक। तो कौन से चैप्टर पे है भाई हम? इकाई सात पे है, खाद्य सुरक्षा और उपनिवेशवादों का खात्मा। खाद्य सुरक्षा हम कर चुके थे, उपनिवेशवाद का खात्मा और शीत युद्ध, तो यह हमारा लास्ट चैप्टर बचा हुआ है जिसको आज पढ़ेंगे। इसमें से दो से तीन मार्क्स से क्वेश्चन आएंगे जिसमें पचास से साठ शब्दों में आपको आंसर लिखने होंगे, ठीक। अगर जैसे बच्चों आप लोग बोल रहे थे कि मैडम दो से तीन मार्क्स से क्वेश्चन को दिक्कत होती है, कैसे लिखे, तो उसमें करना क्या है। देखो दो से तीन मार्क्स का क्वेश्चन है, पता है कि क्या करना है भाई, पचास से साठ शब्दों में लिखना है। दो मार्क्स से कितने में आते हैं, तीस शब्दों में, तीन मार्क्स का पचास शब्दों में, मान के चलो, ठीक। दो मार्क्स का क्वेश्चन आया है, परिभाषा है, परिभाषा लिख दो, या अगर लगता है कोई कारण पूछे, प्रभाव पूछे, कुछ भी, हमेशा कोशिश करो दो से तीन मार्क्स के क्वेश्चन में बुलेट पॉइंट में, इवन मैं बोलूंगी पूरे पेपर को बुलेट पॉइंट में लिखो, पैराग्राफ मत करो, पढ़ने में बहुत कंझट लगता है और सामने वाला बोर हो जाता है। उसी के बजाय आप क्या करो, अगर छह मार्क्स का क्वेश्चन आया उसमें कुछ चीजें पूछी है, ऐसे लाइन लाइन बना बना के करोगे ना बहुत जल्दी ख-, खत्म हो जाएगा, ठीक है। और सामने वाला समझ जाएगा, अच्छा छह पॉइंट चाहिए थे, छह नंबर के में छह पॉइंट दिख गए, साढ़े पांच नंबर आपके हाथ में, ठीक। और वही कचरा टाइप का पूरा पैराग्राफ लिखे हो, सामने वाले को पढ़ने में हो रहा है कि एक्चुअली कौन से पॉइंट को ढूंढना है, उसको छह पॉइंट पता है भाई कि मतदान के छह प्रक्रिया में उसे छह छह चाहिए, आप छह पॉइंट लिख दो और उसके बारे में दो दो लाइन लिख लो। किसी भी हो, प्रभाव हो, कारण हो, परिप्रेक्ष्य बताओ, कुछ भी हो, उसको पॉइंट्स में लिखो। दो तीन मार्क्स वाले क्वेश्चन है उसको पॉइंट्स में डील करो। जब पॉइंट्स में डील करोगे ना पेपर बहुत अच्छा बनता है, कचरा नहीं दिखता है, ठीक है। तो हम इसके बारे में बात करेंगे कि आपको आंसर कैसे लिखना है, ठीक है। तो अभी बात कर लेते हैं हमारा आखिरी चैप्टर कौन सा है भाई, उपनिवेशवादों का खात्मा और शीत युद्ध, ठीक। चलो आगे आ जाओ। इस चैप्टर में आपने क्या पढ़ा, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद अंतर्राष्ट्रीय स्थिति क्या हुई, कि कैसे कैसे देश आजाद होते गए। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सभी क्या उपनिवेशवाद खत्म हुआ, विउपनिवेशीकरण की चीजें चालू हुई, नाइजीरिया, वियतनाम, इंडोनेशिया, ये सब बारे में आपने पढ़ा, ठीक, भारत के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो वहीं से फिर क्या हुआ, अब उसके बाद क्या हुआ, दो देश अलग अलग गुट बनने लगे। द्वितीय विश्व के बाद क्या चालू हुआ, शीत युद्ध चालू हुआ। शीत युद्ध में फिर एक साइड अमेरिका, एक साइड रूस, इन लोग अपनी अपनी नीति सबको थोपने लगे। फिर क्या हुआ, बहुत ज्यादा कई जगह इन्होंने गलत कूटनीतियां भी अपनाई। तो ये क्या पूरे जो विश्व परिप्रेक्ष्य था, क्या उपनिवेशवाद खत्म होने के बाद बीसवीं सदी में चल रहा था, है ना। तो इसी बारे में आपने पूरे चैप्टर में पढ़ा। इस चैप्टर से दो से तीन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, दो दो तीन तीन लाइन में आप लोग चीजें पढ़ते जाइएगा और कोशिश करिएगा कि पांच छह लाइन में पूरे आंसर कंप्लीट हो जाए, ठीक। चलो, उपनिवेशवादियों का राष्ट्रीय आंदोलन कैसे कैसे अलग अलग देश आजाद होते गए, उपनिवेश विउपनिवेशीकरण के कुछ उदाहरण आपने अलग अलग देशों के कुछ देखा, वियतनाम का देखा होगा भूमि सुधार, नाइजीरिया में देखा, ठीक है, इंडोनेशिया में देखा कि जापान आया, ब्रिटेन आया, ये आया, दुनियादारी सब आत्मा में क्या हुआ, इंडोनेशिया आजाद हुआ। शीत युद्ध, शीत युद्ध और सोवियत संघ का विघटन, ठीक। सोवियत संघ क्या था, बहुत बड़ा था। फिर क्या हुआ, वो क्या हुआ, उसकी खुद की नीति क्या की, फिर आखिरी में उसको शुद्ध रशिया को तोड़ के क्या किया, कजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ये सब देश बने, ठीक। तो ये पूरे चैप्टर का सारांश, ठीक है। चलो क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। देखो ये क्या है, एशिया और अफ्रीका का विउपनिवेशवाद, ठीक है। जब क्या हुआ, दूसरे विश्व युद्ध के बाद क्या हुआ, देश आजाद होने शुरू हुए, भारत आजाद हुआ, भारत के साथ पाकिस्तान हुआ, इधर वियतनाम, ये जो पीले रंग के आपको दिख रहे क्या 1960 के पहले स्वतंत्र हो गए थे, ठीक, नाइजीरिया, ये सब देश, ठीक है। उसके बाद क्या ग्रीनलैंड में 1960 से 70 के बीच स्वतंत्र हुए, ये पूरा अफ्रीका का मोस्ट ऑफ द कंट्री क्या हुआ 1970 के दशक में हुआ, 60-70 के दशक में, और 1970 के बाद क्या हुए, ये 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 सब देश क्या है, आजाद हुए, ठीक है। तो ये क्या था, एक क्रम हुआ जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद शुरू हुआ कि भाई जितने भी उपनिवेशवाद है उसको स्वतंत्र किया जाए। तो स्वतंत्र करना, उपनिवेशवादों को स्वतंत्र करना ही क्या कहलाता है, विउपनिवेशीकरण, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, विउपनिवेशीकरण। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यानी 1945 से 75 के बीच 30 वर्षों में अफ्रीका और एशिया के अधिकांश देश स्वतंत्र हुए। इसी प्रकार 1980 में दुनिया का नक्शा 1940 के नक्शे की तुलना में बहुत बदल गया है ना, क्योंकि 1940 के पहले तक क्या था, बहुत अफ्रीका और एशिया के खासकर ज्यादातर देश एशिया के, यूरोप के क्या थे, उपनिवेशवाद थे, अमेरिका के कुछ उपनिवेशवाद थे। तो फिर क्या हुआ, द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ तो एटलीस्ट एट लास्ट क्या हुआ, सभी उपनिवेशवादों को खत्म किया गया। तो यही प्रक्रिया क्या कहलाई, उपनिवेशीकरण, ठीक। विउपनिवेशीकरण क्या है, उपनिवेशी शासन की समाप्ति और उन देशों को स्वतंत्र सरकारों के बनने उपनिवेशीकरण कहते हैं। मतलब भारत, अब इसको इतना नहीं लिखना है, आप बोलते हो ना कैसे लिखना है, तो ये आप बताओ कि उप, उपनिवेश शासन की समाप्ति और उन देशों में स्वतंत्र सरकारों के बनने को हम विउपनिवेशीकरण कहते हैं। जैसे भारत उन्नीस सौ सैंतालीस तक ब्रिटेन का क्या था, उपनिवेशवाद था, लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता संग्राम के बाद भारत आजाद हुआ, जिसके कारण यहाँ उपनिवेशीकरण की क्रिया हुई और स्वतंत्र सरकार का गठन हुआ। इतनी चीजें लिखोगे तब नंबर मिलेंगे, ठीक। चलो आगे क्वेश्चन आ जाओ, उपनिवेशवाद क्या है? तो क्या है भाई, जब कोई शक्तिशाली राष्ट्र एक दूसरे राष्ट्र पर क्या करे, अधिकार जमा ले और वहां के संसाधनों का प्रयोग करे। जैसे भारत में हुआ, ब्रिटेन आया भारत में, क्या किया, यहाँ के संसाधन है, पूंजी है, लोग हैं, सभी को क्या किया, अपने लिए यूज किया। तो यही क्या है, ब्रिटेन के लोग भारत का जमीन यूज कर रहे हैं, इसी को क्या कहते हैं हम, उपनिवेशवाद। ठीक, जब कोई शक्तिशाली राष्ट्र किसी दुर्बल राष्ट्र पर अधिकार कर लेता है और उसका आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक शोषण करता है, उसे उपनिवेशवाद कहते हैं। उपनिवेशवाद मातृदेश साम्राज्य का भाग होता है, अतः उपनिवेशवाद का साम्राज्यवाद से घनिष्ठ संबंध है। साम्राज्यवाद मतलब क्या है, अपना साम्राज्य यहाँ भी आना। ब्रिटेन के लोग यहाँ थे यूरोप में, ये भारत था, तो इनके लोग यहाँ काम किए, तो अपना साम्राज्य स्थापित किए, तो यही क्या होता है, साम्राज्यवाद। तो उपनिवेशवाद क्या है, साम्राज्यवाद का एक स्वरूप है, जहां एक शक्तिशाली राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के प्राकृतिक संसाधन हो, मानवीय संसाधन हो, राजनीतिक सामाजिक तरीके से उसका उपयोग करते हुए शोषण करता है, इसी को क्या कहते हैं, उपनिवेशवाद। इसमें फिर उदाहरण क्या दोगे, जिस तरीके से क्या था, भारत 1945 तक लगभग 200 वर्षों तक ब्रिटेन का उपनिवेशवाद था, लिख दो भाई। और ब्रिटेन ने अपने भारत के सभी प्रकार से शोषण किया और यहाँ के संसाधनों का बहुत उपयोग करते हुए अपने देश में ले जाया। बस इतना लिख दो, कैसे नहीं मार्क्स मिलेंगे। सिर्फ बुक की रटी फिटी चीजें या गाइड्स को देख के नहीं पढ़ना है, आपको अपने अपने आंसर खुद बनाने आने चाहिए। ठीक, चलो आगे आ जाओ। उपनिवेश शासन भारत में कब समाप्त हुआ भाई? उपनिवेश शासन भारत में 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को समाप्त हुआ। इसके बाद लाइन क्या लिखना है, दो लगभग 200 वर्षों तक भारत ब्रिटेन का उपनिवेशवाद था और स्वतंत्रता संग्राम, विभिन्न स्वतंत्रता संग्रामों के बाद अंततः भारत 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वतंत्र हुआ। ठीक, ये ऐसे आप आंसर लिखोगे। आगे आ जाओ, एक उपनिवेशवाद और स्वतंत्र देश के बीच क्या क्या अंतर होते हैं। ठीक, उपनिवेश के बाद जैसे भारत को ले लो, भारत उपनिवेशवाद का था, ब्रिटेन का, तो हम अपने स्वतंत्र थे क्या सरकार बनाने के लिए? नहीं, हमारे पूरे संसाधनों का उपयोग कौन करता था? ब्रिटेन करता था। ठीक, स्वतंत्र आज हम क्या है, स्वतंत्र देश है, तो हम क्या है, अपने लिए नीति निर्माण खुद करते हैं, हम अपने सरकार का गठन खुद करते हैं, हम अपने संसाधनों का खुद उपयोग करते हैं। तो यही क्या अंतर होता है उपनिवेशवाद और स्वतंत्र राष्ट्र में। चलो अंतर देखो, जो देश उपनिवेश होता है वहां की जनता का आर्थिक मानवीय शोषण औपनिवेशिक सरकार करती है। जैसे ब्रिटेन ने क्या किया, भारत के लोगों का शोषण किया। उपनिवेशों की जनता को ना तो सरकार चुनने का स्वतंत्रता होती है, ना ही उन्हें अपने देश में संसाधन पर अधिकार होता है। ठीक, उपनिवेशवादी देश अपने उपनिवेशों के संसाधनों का दोहन करते हैं तथा वहां के लोगों का भी शोषण करते हैं। उपनिवेश में रहने वाले लोगों का भाषा संस्कृति को नष्ट कर उनके ऊपर विदेशी संस्कृति थोपी जाती है। ऐसा हुआ था जब ब्रिटेन आई तो क्या की थी, वो बहुत ज्यादा अपनी संस्कृति लाई। क्या हुआ उस टाइम, फिर क्या हुआ, बहुत सारी चीजें, ईसाई मिशनरी आए, फिर हमारे यहाँ कई लोगों को ईसाई धर्म में परिवर्तित किया गया। ठीक है, तो वही चीजें क्या हुई, जब उपनिवेशवाद आता है तो अपने साथ क्या नई संस्कृति भी लाता है और यहाँ की संस्कृति को नष्ट करने की कोशिश भी करता है। ठीक है, तो ये क्या हुआ, उपनिवेशवाद। ठीक, अब स्वतंत्र देश में क्या क्या होते हैं भाई, स्वतंत्र देश किसी बाहरी नियंत्रण से पूरी तरह मुक्त होता है, देश के संसाधनों पर देश की सरकार और जनता का ही नियंत्रण होता है। स्वतंत्र देश सरकार अपनी आंतरिक एवं बाह्य नीतियों बनाने के लिए पूरी तरह स्वतंत्र होता है। स्वतंत्र देश आंतरिक व्यवस्थाओं में किसी दूसरे देश के हस्तक्षेप नहीं होता है। सिंपल सी बात है। स्वतंत्र देश मतलब अभी भारत को सोचो, क्या है भाई, हम अपनी सरकार खुद बना सकते हैं, अपने संसाधनों का उपयोग कर सकते हैं, हमारे आंतरिक निर्णयों या बाह्य निर्णय, आंतरिक निर्णयों में हमें किसी की जरूरत नहीं होती, या किसी देश का इन्फ्लुएंस नहीं होता। ये सब लिखो, उपनिवेशवाद को पहले बात कर लो भारत का, तो ये आंसर आप खुद से लिख सकते हो। ठीक, चलो आगे आ जाओ। शीत युद्ध से आप क्या समझते? शीत युद्ध से तात्पर्य क्या था भाई? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हुआ, ठीक है, द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हुआ, ठीक। उसके बाद क्या हुई? दो बड़ी बड़ी शक्तियां आई, एक साइड अमेरिका, एक साइड आया रशिया। अब ये लोग अपने आप को सेठ समझने लगे कि मैं हूं दादा सेठ, तो मैं हूं, ये बोला मैं बड़ा सेठ, तू करके दिखा, तू बोला तू करके दिखा। तो इन लोग लड़ाई नहीं किए, हाथ ऐसे बांधे, ले आ, आना आ। इन लोग हाथ पीछे बांधे रहे, लेकिन बातों ही बातों में सब करने, बातों बातों में क्या, एक देश को भड़काया, दूसरे देश को भड़काया, दूसरे देश में अपना लोग बैठाए, दूसरे देश में अपना लोग बैठाए। तुम बोले कि हम तुमको कर्ज देते हैं, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध के क्या हुआ, बहुत ज्यादा देश क्या कर्जे में, मतलब आर्थिक क्षति हुई थी, तो कई लोगों को रशिया ने कर्जा दिया। अमेरिका ने क्या बोला, मैं आपको सुरक्षा दूंगा, मैं अपने सेना बैठाता हूँ। तो इन लोग बदमाश लोग क्या किए, अपने दादा बने, इन लोग दोनों, दोनों गली के गुंडे बने, ठीक है। और क्या किया, अपने अपने आदमी भेजने लगे दूसरे दूसरे जगहों पे। तो क्या हो गया, यही क्या था, शीत युद्ध। लड़ाई नहीं की, हाथ ऐसे बांधे रहे, लेकिन अपने अपने लोग भेजे, ठीक। तो यही क्या था, शीत युद्ध था। शीत युद्ध से तात्पर्य द्वितीय विश्व युद्ध के बाद निर्मित उस वातावरण से है जो उत्तेजित, तनावपूर्ण और परस्पर आशंकाओं से पूर्ण था। इसमें ऐसा प्रतीत होता था कि शक्तिशाली देशों के बीच युद्ध होने वाला है और वास्तव में युद्ध हुआ ही नहीं, ठीक। तो शीत युद्ध तो क्या क्या था, एक ऐसा वातावरण था जिसमें दो देश क्या थे, आपसी परस्पर हितों के लिए लड़ रहे थे। तो यही क्या थी, शीत युद्ध की स्थिति थी, ठीक। इसमें शीत युद्ध के अगर मेन कारण देखोगे तो आप देशों के नाम क्या लिखोगे, अमेरिका और रशिया, सोवियत रूस, ठीक है। आगे आ जाओ, शीत युद्ध किन देशों के मध्य हुआ था भाई, अमेरिका और रशिया के बीच, ठीक है। तो शीत युद्ध को बता दोगे कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व में ऐसी परिस्थितियां हो गई थी जिसमें तनाव का वातावरण था, चीजें क्या थी, वार्तालाप, युद्ध की स्थिति पैदा हुई थी, इसी को क्या कहते हैं हम, शीत युद्ध। तो मेनली शीत युद्ध अमेरिका और सोवियत रूस के मध्य हुआ था, ठीक। इस तरीके से आप आंसर लिखोगे। आगे आ जाओ, साम्राज्यवाद क्या है भाई, वही उपनिवेशवाद का ही क्या है, साम्राज्यवाद है। साम्राज्यवाद का ही रूप क्या होता है, उपनिवेशवाद। कोई शक्तिशाली राष्ट्र किसी दुर्बल राष्ट्र पर अधिकार कर लेता है तो उसके आर्थिक और राजनीतिक जीवन शक्ति पर शक्तिशाली राष्ट्र का नियंत्रण स्थापित हो जाता है और वह उस दुर्बल राष्ट्र का शोषण करने लगता है। यही क्या है, साम्राज्यवाद। ब्रिटेन आया भारत पे, यहाँ के संसाधनों का प्रयोग किया, शोषण किया, अपना क्या है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी यहाँ स्टैब्लिश की, तो क्या किया, अपना साम्राज्य यहाँ तक फैलाया, इसी को क्या कहते हैं, साम्राज्यवाद। ठीक, आगे आ जाओ। उपनिवेशों की स्वतंत्रता के पक्ष में कौन-कौन से राष्ट्र थे? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद क्या, ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, रूस, इन लोग सब उपनिवेशवादियों के क्या थे, स्वतंत्रता के पक्ष में थे। ठीक, संयुक्त राज्य अमेरिका और रूस थे। ब्रिटेन भी था, क्योंकि क्या हुआ, वो भले बोला लड़ाई क्या लड़ा था, हम उपनिवेशवादियों को क्या करेंगे, सुरक्षा देंगे, ये देंगे, इसलिए क्या अंततः उसको भी क्या किया, उपनिवेशीकरण को खत्म करना पड़ा। ठीक, आगे आ जाओ। इंडोनेशिया की स्वतंत्रता में जापान की क्या भूमिका थी, या इंडोनेशिया कब स्वतंत्र हुआ? तो आपने पूरे इंडोनेशिया की कहानी पढ़ी होगी, है ना, कि क्या था भाई, इंडोनेशिया जब द्वितीय विश्व युद्ध हुआ तो जापान हारने लगा, तो क्या लगा इंडोनेशिया के लोग स्वतंत्र होने लगे। फिर जापान आया, उसने वहाँ के लोगों को डेवलप किया, बट क्या किया, वहाँ की चीज़ों को स्वतंत्रता नहीं दी। फिर इंडोनेशिया का उनके ऊपर प्रभाव पड़ा, फिर ब्रिटेन अमेरिका का प्रभाव पड़ा। तो ये क्या था, इंडोनेशिया के पूरे क्या गतिविधियों में कहीं ना कहीं दूसरे देशों का आ, क्या रहा, हाथ रहा। लेकिन अंततः क्या, जापान की मदद से ही क्या हुआ, इंडोनेशिया स्वतंत्र हुआ। ठीक है, तो इसमें क्या दो से तीन मार्क्स का ही आएगा, तो आपको दो से तीन लाइनें लिखनी होगी। क्या लिखोगे, विश्व युद्ध में जर्मनी ने हॉलैंड को हराकर अपने साम्राज्य मिला लिया था और इंडोनेशिया पर जर्मनी के सहयोग से जापान का कब्जा हो गया। जापान ने इंडोनेशिया की स्वतंत्रता को सैद्धांतिक रूप में माना और लेकिन जापानी सेना वहां के संसाधनों का शोषण करना शुरू कर दिया। ठीक, वहां क्या थे, सुकर्ण थे। सुकर्ण जिन्हें डच सरकार ने दस सालों में जेल रखा था, उन्हें भी रिहा कर दिया गया। जापानी सरकार ने इंडोनेशिया की स्थानीय भाषाओं और उसको प्रोत्साहित किया। इस प्रकार जापान की नीतियों के कारण उन्नीस सौ उनचालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस तक इंडोनेशिया में राजनीतिक गतिविधियां तेज हुई। ठीक, उसके बाद बताओगे, द्वितीय विश्व युद्ध में जैसे ही जापान की पराजय हुई, सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को सुकर्णो ने जापान की सहमति से इंडोनेशिया की स्वतंत्रता की घोषणा की दी, लेकिन उसके बाद भी यहाँ ब्रिटेन अमेरिका का हस्तक्षेप हुआ। अंततः अंतर्राष्ट्रीय दबाव के कारण 27 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को इंडोनेशिया औपचारिक रूप से स्वतंत्र हुआ। इस प्रकार जापान ने इंडोनेशिया में स्वतंत्रता संघर्ष को जीवित रखा और यह संघर्ष आगे चलकर इंडोनेशिया की स्वतंत्रता का कारण बना। तो क्या था, जापान की वजह से ही क्या हुआ, इंडोनेशिया स्वतंत्र हुआ। जापान ने उनका शोषण किया और जापान की वजह से क्या हुआ, स्वतंत्र हुआ। तो आपको ये चीजें देख लो, अच्छे से पढ़ लो और इसी चीज को लिखना है कि जब द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जापान स्वतंत्र हुआ तो क्या औपचारिक रूप से इंडोनेशिया स्वतंत्र हुआ, लेकिन अन्य देशों के हस्तक्षेप के कारण वहां क्या है, स्थिति सही नहीं हुई। अंततः जापान की वजह से इंडोनेशिया स्वतंत्र हुआ। ठीक, चलो आगे आ जाओ। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में किस वर्ग की भूमिका महत्वपूर्ण थी? तो भारत की जो भी आपने स्वतंत्रता पढ़ी होगी उसमें सबसे ज्यादा क्या था, मध्यम वर्ग की भूमिका थी। ठीक, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आएंगे भारतीय से। भारत के अगर आता है तो आपको क्या लिखना है, भारत में स्वतंत्र जो स्वतंत्रता संग्राम थे वो बहुत कई वर्षों तक चले थे, जिसमें सर्वतः मध्यम वर्ग का, के लोग शामिल थे, जो भारतीय को, भारत को स्वतंत्रता दिलाने व ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बाहर भेजने के लिए निरंतर कार्य कर रहे थे। इतने आंसर आपको लिखने होंगे। ठीक, चलो आगे आ जाओ। नाइजीरिया देश का जन्म कैसे हुआ? नाइजीरिया एक्चुअली कोई देश नहीं था, वो क्या था, ब्रिटिश जब आए तो उन्होंने क्या खुद डेवलप किया। ठीक, आबादी की दृष्टि से नाइजीरिया अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है, जहां आज लगभग सत्रह करोड़ लोग रहते हैं। अंग्रेजों के आने से पहले नाइजीरिया का नाम कोई देश नहीं था। अंग्रेजों ने नाइजर नदी के आसपास इलाकों को मिलाकर अपना प्रभाव क्षेत्र बनाया, जिसे उन्होंने नाइजीरिया का नाम दिया। अफ्रीका था, ठीक है, यहाँ पे नाइजर नदी जाती है, तो उसी के आसपास के क्षेत्र को क्या किया अंग्रेजों ने डेवलप किया और उसी को क्या नाम दिया, नाइजीरिया नाम दिया, ठीक। उन्होंने केवल तटीय इलाकों पर अपने सीधा शासन रखा और अंदरूनी इलाकों पर वहां के स्थानीय मुखियाओं को शासन करने को दिया। तो नाइजीरिया का जन्म कैसे हुआ, तो बस आपको एक लाइन में नहीं लिखना, इतनी चीजें लिखोगे। आबादी की दृष्टि से नाइजीरिया अफ्रीका का सबसे बड़ा देश है, जहां सत्रह करोड़ से अधिक जनसंख्या रहती है। अंग्रेजों के आने से पहले नाइजीरिया का कोई नाम नहीं था। उन्होंने क्या नाइजर नदी के आसपास के तट को क्षेत्र को बनाया और उसे ही नाइजर नाम दिया। ऐसा लिखोगे तब जाके मार्क्स मिलेंगे। चलो आगे आ जाओ। भूमि सुधार आंदोलन का वियतनाम पर क्या प्रभाव? वियतनाम का मतलब वियतनाम की आज़ादी हुई, ठीक है, तो वहां पे भूमि सुधार कार्यक्रम हुआ। तो यही भूमि सुधार कार्यक्रम क्या है, नाइजीरिया वियतनाम में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुए, ठीक है, इसको आपको पढ़ना है, ठीक। देखो वियतनाम का एक विभाजन किया गया और उत्तर वियतनाम साम्यवादियों का अधिकार हुआ और दक्षिणी पर अमेरिका वाले इलाकों पर, ठीक है, पुराने राजा को शासक बनाया गया। उत्तरी वियतनाम में साम्यवादी प्रभाव था, ठीक। देखो ये वियतनाम था, ठीक, ये स्वतंत्र हुआ, ठीक है। अमेरिका उस टाइम तप रहा था, इधर क्या थी, रशिया थी, ठीक है, चाइना के ऊपर रशिया थी। ये चाहता था कि अपना प्रभाव, अमेरिका चाहता था अपना प्रभाव। तो क्या हुआ, इस यहाँ दो गुट बढ़ गए, एक हुआ उत्तरी, एक हुआ दक्षिणी, ठीक। दक्षिणी में क्या किया, अमेरिका वालों ने अपनी सेना खड़े कर दी, ठीक। ये वाला यहाँ क्या हुआ, साम्यवादी आया, ठीक है। तो साम्यवादी यहाँ आए तो यहाँ क्या हुआ, भूमि सुधार के कार्यक्रम चले। तो भूमि सुधार के कार्यक्रम में क्या क्या चीजें हुई भाई, यहाँ विस्तृत भू सुधार कार्यक्रम अपनाया गया। इसके तहत यहाँ की जमींदारी प्रथा को समाप्त करके भूमि जोतने वाले किसानों को जमीन का मालिक बनाया गया। आप ये लिखेंगे, क्या, जमींदारी खत्म करके वहां के जो किसान थे उनको भूमि का मालिक बनाया गया। हर किसान की जितनी जमीन रख सकता है उसके लिए सीमा बांध दी गई। इन सुधारों का नतीजा यह हुआ कि सदियों बाद वियतनाम के गरीब किसान और भूमिहीन मजदूरों को जमीन के मालिक हो गए। ये किसान अब वियतनाम के सबसे मजदूर समझ सकते थे। तो ये क्या है, आपको अगर भूमि सुधार संबंधित आएगा तो आपको ये पॉइंट लिखने होंगे, ठीक है। याद कर लो क्या था भाई, जमींदारी खत्म की गई, किसानों को जमीन दी गई, किसान जमीन दी गई तो किसान क्या थे, जो मजदूर गरीब थे वो क्या हुए, अब मालिक बन गए। कि कौन किसान कितना जमीन रख सकता है उसकी सीमा बांधी गई। अब क्या भाई, यही जब किसानों के लिए काम कर रहे हैं मजदूर के लिए, तो यही क्या होंगे, वियतनाम सरकार के सबसे बड़े समर्थक होंगे, ठीक। तो आपको इतने पॉइंट वहां पे लिखने होंगे। चलो आगे आ जाओ। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन और अफ्रीका के स्वतंत्रता आंदोलन में क्या क्या समानताएं और अंतर थी। जब हमारे स्वतंत्रता चल रही थी, ठीक है, हम यूरोप के उपनिवेशवाद थे, अफ्रीका भी क्या था, यूरोप के उपनिवेश में थे, ठीक है। ब्रिटेन ने यहाँ भी अपने शासन व्यवस्थापित की थी, वहाँ भी की थी, ठीक है। तो यहाँ क्या है, कुछ चीज़ें समान थी, क्योंकि दोनों क्या थे, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ लड़ रहे थे, दोनों का आर्थिक शोषण हो रहा था, दोनों के संसाधनों का वो उपयोग कर रहे थे, ठीक है। तो यहीं पे क्या थे, कुछ डिफरेंस थे, जैसे यहाँ मध्यम वर्ग शामिल था तो वहाँ क्या जातिवाद ज़्यादा थे, यहाँ केवल एक देश शामिल था भारत में, तो वहाँ के अफ्रीका के बहुत अलग अलग देश शामिल थे। तो यही क्या थे, इनमें डिफरेंस भी थी और समानताएं। तो पहले समानता देख लेते हैं। दोनों ही देशों में स्वतंत्रता आंदोलन का उदय साम्राज्यवादी साम्राज्यवाद विरोधी संघर्ष के रूप में हुआ। सब साम्राज्यवाद का विरोध कर रहे थे भाई, क्योंकि आपके यहाँ कोई आया है तो आप एक थोड़े दिन तक झेलोगे, लेकिन वो आपके यहाँ की चीज़ें का उपयोग करके आपके घर का सब सामान अपने घर में भर रहा है, तो आप उसका विरोध करोगे ना। तो दोनों ने इसी के लिए विरोध किया। दोनों देशों के स्वतंत्र आंदोलन में जनता ने अपने बलबूते पर विदेशी शक्ति का विरोध किया, किसी दूसरे से उन्होंने सहयोग नहीं लिया, ठीक है। भारत ने भी अपने बलबूते पर स्वतंत्रता प्राप्त की थी, किसी अन्य देशों की सहायता नहीं ली। उसी प्रकार अफ्रीका ने भी अपने बलबूते पर स्वतंत्रता प्राप्त की। दोनों ही देशों ने स्वतंत्रता आंदोलन के उदय का मूल कारण था आर्थिक शोषण, औपनिवेशिक देशों की अत्याचार पर शोषण। ये क्या थी, समानताएं। अब अंतर देखो, अफ्रीका के अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग देशों का औपनिवेशिक शासन था, जबकि भारत में केवल अंग्रेजों का शासन था। भारत में आंदोलन का नेतृत्व तो मध्यम वर्ग और शिक्षित वर्ग कर रहे थे, लेकिन अफ्रीका में स्वतंत्रता संघर्ष नेतृत्व श्रमिकों और मजदूरों ने किया, ठीक। भारत के स्वतंत्रता संघर्ष में अलग अलग जातीय क्षेत्रों भाषाओं के लोग मिलकर भाग लिया। वहीं अफ्रीका के स्वतंत्रता संघर्ष में अफ्रीकियों ने अलग अलग देशों से संघर्ष किया। अफ्रीका क्या पूरा कॉन्टिनेंट है, तो यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग, यहाँ पे अलग संघर्ष चल रहे थे। भारत जहाँ उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्र हुआ, वहीं अफ्रीका को काफी बाद स्वतंत्रता मिली। वो अफ्रीका के देशों का क्या अलग अलग समय पे स्वतंत्रता मिली। ये क्या हुई समानता, ये क्या हुई अंतर। इतनी चीजें पढ़ो और लिखो, ठीक। चलो आगे आ जाओ। शीत युद्ध में परमाणु शास्त्रों की क्या भूमिका है? शीत युद्ध, ठीक है, तो शीत युद्ध हुआ नहीं, ये क्या था, एक मतलब क्या लड़ाई को डराने का तरीका, ठीक है, कि क्या उन लोग पता है द्वितीय विश्व युद्ध हो चुका, ठीक। अब दो शक्तिशाली राष्ट्र आए, अमेरिका और रशिया। अब ये ऐसा क्रिएट कर रहे हैं कि भाई लड़ाई करने वाले हैं, लड़ाई करने वाले हैं। और अमेरिका ने क्या किया था, हिरोशिमा नागासाकी जापान पे परमाणु बम गिराई चुका था, ठीक। तो भाई अब क्या है, अस्त्र शस्त्र से लड़ाई नहीं लड़ी है, अब क्या है, परमाणु बम। सीधी सी बात है, <coughs> एक बार होगा लड़ाई, परमाणु बम गिराएंगे और सब सफाया। ये ये इस सिद्धांत पे काम कर रहे थे। तो क्या शीत युद्ध में वो लड़ाई नहीं कर रहे थे, क्या हथियार बना बना के रख रहे थे। तो यही क्या था, शीत युद्ध की स्थिति पैदा कर रहे थे, ठीक। शीत युद्ध में अमेरिका व सोवियत संघ अपने अपने पक्षों को मजबूत करने के लिए कोशिश कर रहे थे। किसी देश किसी देश को अमेरिका सैनिक की सहायता देता था तो उसके दुश्मन देश को सोवियत संघ सहायता देता था।
<coughs> सबसे अधिक खतरनाक दोनों देशों के बीच शस्त्र प्रतिस्पर्धा थी। दोनों ऐसे ऐसे शस्त्र डेवलप कर रहे थे भाई कि तू देख, तोला मैं बताऊं, तोला मैं बताऊं, ये चल रहा था दोनों के बीच। जानते हो कि परमाणु युद्ध में किसी भी जीत नहीं हो सकती। रूस अमेरिका यही प्रयास करते रहे कि दूसरे देशों के परास्त करने के लिए और घातक अधिक मात्रा में हथियार बनाए जाए। इन्हें उन्होंने विश्व भर में अपने सैन्य ठिकानों में तैनात कर रखा था। पूरी दुनिया में इस प्रकार के परमाणु हथियारों निशान पे थे। उन क्या करे थे, अमेरिका जैसे वियतनाम पर बैठा, पाकिस्तान में बैठा है, तो उसने अपने सेना तो बैठाई, <coughs> उसके साथ उसने क्या बोला कि मैं परमाणु बम भी उठाया बैठा दिया हूं, तू कहाँ से करेगा, अमेरिका से रशिया बहुत दूर है, तो क्या है मैं भैया पाकिस्तान से तो रशिया पास है, एक बम छोड़ूंगा तू गया। तो यही कहते परमाणु हथियारों का इन लोग प्रयोग कर रहे थे, क्योंकि पता था परमाणु हथियार अगर एक देश गिराएगा तो दूसरा देश भी गिराएगा, तो इससे ये तो पता था कि जीत नहीं होने वाली, लेकिन वो अपने ऐसे अस्त्र शस्त्र डेवलप करने में लगे थे कि भैया युद्ध होगा तो हम तो तेरे को हरा के रहेंगे, ठीक। तो यही कहता शीत युद्ध में परमाणु हथियारों की युद्ध। परमाणु निशस्त्रीकरण कैसे संभव है, जापान के लिए शांति निशस्त्रीकरण का आंदोलन पर क्या प्रभाव हुआ। जापान वाला हमने वो पिछले चैप्टर में पढ़ा था, यहाँ पे आप समझ लो निशस्त्रीकरण क्या होता है, ठीक। विनाशकारी हथियारों और अस्त्रों शस्त्रों के उत्पादन पर रोक लगाना, उपलब्ध विनाशकारी हथियारों को नष्ट करना ही क्या कहलाता है, निशस्त्रीकरण कहलाता है, ठीक। निशस्त्रीकरण की एक अत्यंत महत्वपूर्ण संधि पर अमेरिका और सोवियत संघ के राष्ट्रपति रोनाल्ड रीगन और मिखाइल गोर्बाचेव ने हस्ताक्षर किए, जिसके तहत दोनों देशों ने अपने परमाणु हथियार कम करने और उनके प्रयोगों की संभावना को नगण्य बनाने का निर्णय किया, ठीक है। निशस्त्रीकरण के लिए दोनों क्या किया, क्योंकि ये दोनों ही प्रतिस्पर्धा कर रहे थे, आज ये बना रहा है, आज ये बना रहा है, तो इन दोनों ने के राष्ट्रपति बैठे और इन्होंने एक वो किया, संधि की कि हाँ हम अब इसके आगे और नहीं बनाएंगे, और जो बनाए हैं उनकी क्या है परीक्षण नहीं करेंगे। परीक्षण करने में क्या है बहुत ज्यादा हानि होती थी पर्यावरण को, तो इस तरह से क्या है इन दोनों ने निशस्त्रीकरण की ओर कदम बढ़ाए। आगे आ जाओ। एशिया के तीन देश भारत, वियतनाम और इंडोनेशिया की स्वतंत्रता के बाद भूमि सुधार हुए, इन पर टिप्पणी लिखिए, ठीक है। भूमि सुधार वियतनाम का पढ़ा, साथ ही इंडोनेशिया भारत में हुए, तो इन पे क्या है आपको एक एक दो दो लाइन लिखने है, क्योंकि दो से तीन मार्क्स से क्वेश्चन है, ज्यादा नहीं लिखना है, मैं चीजें बता रही हूँ उसको शॉर्ट में लिखो, ठीक है। वियतनाम में जमींदारी प्रथा समाप्त करने के जोतने वाले किसानों को जमीन का मालिक बनाया गया, कौन किस कितनी जमीन रख सकता है ये बताया गया। इस कारण से क्या हुआ, जो सदियों से जो जमीन किसान थे वो क्या हुए, अब जमीन के मालिक हो गए। ये क्या लिखोगे वियतनाम के बारे में। इंडोनेशिया पे आ जाओ। इंडोनेशिया में साम्यवादी प्रभाव के कारण भूमि सुधार कानून पारित किए गए, जिसके तहत गरीब किसानों को जमीन वितरित की गई। इंडोनेशिया। अब आ जाओ भारत पे। भारत में स्वतंत्रता के बाद जो भूमि सुधार हुए उन पर वियतनाम और इंडोनेशिया की तरह साम्यवाद का प्रभाव नहीं था, बल्कि भारत में लोकतांत्रिक तरीके से भूमि सुधार किए गए।
जमींदारी प्रथा समाप्त की गई, किसानों को उनके शोषण से मुक्त किया गया, चकबंदी प्रणाली द्वारा भूमि के समूहीकरण किया गया, उसके बाद सबको भूमि वितरित किया गया, ठीक है। यह जमींदारी प्रथा समाप्त की गई, लेकिन जमींदारों के साथ हिंसा या दुर्व्यवहार नहीं किया, जबकि वियतनाम में जमींदारों को मारा गया था। जमीन, ये बहुत याद रखना, वियतनाम में जो भूमि सुधार हुए थे उसमें जमींदारों को बहुत ज्यादा हत्या की गई थी और उसके बाद किसानों को बांटा गया था, लेकिन भारत में स्वतंत्रता के बाद किसी प्रकार की हिंसा नहीं हुई थी, ठीक है। तो ये क्या है, वियतनाम, इंडोनेशिया और भारत के बारे में आपको दो दो लाइन में लिखने हैं, ठीक। चलो आगे आ जाओ। परमाणु बम से होने वाले भयानक नुकसान के बारे में लिखिए। परमाणु बम, ठीक है, इससे क्या हो सकता है भाई? मानव विनाश, संसाधनों का विनाश, राष्ट्र विकास में बाधा, दीर्घकालीन स्वास्थ्य समस्याएं, बड़े रूप में संस्कृति सभ्यता का विनाश, ठीक है। मानव विनाश कैसे होगा भाई? अगर आपने एक जगह गिरा दिया, जैसे हिरोशिमा में गिरा था, लाखों लोग मरे, संसाधनों का विनाश, वहां जो भी थे घर, जंगल, जमीन जो थे पूरा विनाश हुआ। राष्ट्र विकास में बाधा, क्योंकि भाई राष्ट्र को इतनी बड़ी क्षति होगी तो फिर वो आगे पूंजी नहीं लगाएगा, क्या करेगा, उसको पहले सुधारेगा, लोगों के स्वास्थ्य में लगाएगा। दीर्घकालीन स्वास्थ्य समस्याएं क्या होता है, उसे आज नहीं, वो कल लगभग बीस पचास सालों तक क्या उनके स्वास्थ्य पे पड़ता है, आगे आने वाली पीढ़ी पे उसका इफेक्ट पड़ता है। बड़े रूप में संस्कृति सभ्यता का विनाश, क्योंकि अगर आपने एक देश में गिराया तो लगभग आपके जैसे आज कहीं पाकिस्तान में गिरता है या भारत में गिरता है तो उसके केवल छत्तीसगढ़ नहीं, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र भी जा सकता है। तो तीनों जगह का पूरा अगर असर हुआ तो तीनों जगह की क्या संस्कृति नष्ट हो जाएगी, क्योंकि अब भाई हम, हम ही लोग नहीं रहेंगे तो हमारी संस्कृति कहाँ रहेगी। तो यही क्या होता है, पूरा परमाणु बम के होने से इतने से चीजें खतरे होती है, ठीक। चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। इंग्लैंड इंग्लैंड एवं संयुक्त राज्य अमेरिका ने परमाणु निशस्त्रीकरण हेतु चलाए गए अभियानों का विवरण कीजिए। तो इन्होंने क्या किया था, दोनों ने क्या किया, परमाणु निशस्त्रीकरण के लिए बात कही। भाई बात भले बोलते हैं लेकिन ये हकीकत में होता नहीं है। तो आपको दो से तीन पॉइंट इसके लिखने होंगे, तो आप क्या लिखेंगे, इंग्लैंड और संयुक्त राज्य अमेरिका ने परमाणु निशस्त्रीकरण हेतु शांति संगठनों के गठित किया, विश्व स्तर पर निशस्त्रीकरण हेतु समितियां गठित की, परमाणु हथियार रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रस्ताव रखा, परमाणु हथियारों को प्रतिबंध करने के लिए सख्त कानून बनाने पर जोर किया, ठीक। ये ऐसा क्यों कर रहे थे भाई कि भैया अपने पास तो भंडार रख लिए, ठीक है, अपना खाना पूर्ति, खाना पीना सब कर रहे, अब बोल रहे कि सब उपास रखो, सुबह बैठ के खा लिए हैं, अब बोलते हैं कि आप सब उपास रखेंगे भैया। ये वैसी ही हाल थे, पूरा परमाणु बम बना लिए, पूरे हथियार बना लिए, अब बोलते हैं कि भाई कोई देश परमाणु बम नहीं बनाएगा, कोई इसका परीक्षण नहीं करेगा, इसमें समिति बनाए, तो ये सब अमका ठमका इन्हीं लोग बातों की, ठीक है। तो अगर आता है तो आपको इतनी चीजें लिखोगे और क्या है अपने आंसर कंक्लूड करोगे, ठीक है। क्या लिखोगे, इंग्लैंड से अमेरिका ने परमाणु निःशस्त्रीकरण के लिए शांति संगठन का निर्माण किया, विश्व स्तर पर समितियां बनाई, संयुक्त राष्ट्र संघ में प्रस्ताव पारित किया और प्रतिबंध लगाने के लिए सख्त कानून बनाने की मांग की। तो ये सब चीजें आप वहां पे लिखोगे, ठीक है। तो बच्चों आज पूरा एसएसटी कंप्लीट हो गया, आपके 21 अध्याय कंप्लीट हो गए। तो हमने क्या पूरा मार्च मिशन की तैयारी के लिए निकले थे, है ना।
हमारे पूरे हथियार, ये भी हमारा एक परमाणु बम तैयार है भैया कि बस सत्रह मार्च को आ जाए, एक गोली डालेंगे, पूरा पचहत्तर अंक। क्या क्या है ये? नौ इकाई, इक्कीस अध्याय, पचहत्तर अंक कंप्लीट। आज हमारा पूरा चैप्टर कंप्लीट, ठीक, पूरे सामाजिक विज्ञान कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद हम किस पे बात करेंगे, पेपर पे बात करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो भी वीडियो मिलेंगे आपको पेपर एनालिसिस पे मिलेंगे, टॉपिक्स वाइज हम नहीं देंगे। हम आपको मैं क्या क्या पढ़ाऊंगी भाई, पेपर कैसे लिखना है, पेपर में क्या चीज़ें दिमाग लगना चाहिए, जो टेंशन है उसको कैसे भूलना है, मैं वो बताऊंगी। आज पूरा आपका सामाजिक विज्ञान कंप्लीट हुआ। अब आप भैया सत्रह मार्च सामाजिक विज्ञान का पेपर फतेह हासिल करके आना। अमेरिका रशिया मत बनना, भारत बनना, शांति की नीति अपनाना और पूरे सत्रह मार्च को पूरे पचहत्तर अंकों के लिए लड़के आना, ठीक है। और स्वतंत्रता लेके आना, मतलब क्या है, मेरिट लिस्ट में नाम लेकर ही आना। अब बोलोगे पचहत्तर अंक नहीं है, पचहत्तर में सत्तर नहीं आए तो बताना कैसे नहीं आएगा, याद नहीं होता, सब कुछ बता दी, पढ़ने का तरीका बता दी, किससे कितने चैप्टर से कितने क्वेश्चन आने वाले वो बता दी। अब बस आपको क्या करना है, सिर्फ सुनना है और लिखना है। लिखोगे तभी होगा। बोलते हो ना याद नहीं होता मैडम, याद कैसे होगा, लिखोगे नहीं तो, समझोगे नहीं तो, और अपने से आंसर नहीं बनाओगे। एसएसटी याद करने की चीज कैसी है मुझे ये बताओ, एसएसटी याद करोगे क्या कि सुन के देखोगे अच्छा ऐसा होता है तो इसका आंसर ये होना चाहिए। जब इस तरीके से पढ़ोगे तो हंड्रेड परसेंट अच्छे मार्क्स आएंगे, ठीक। तो बच्चों ये मेरी पूरी टीम आपके साथ तैयार, पूरे सब्जेक्ट्स के लिए तैयार थी। आपके दसवीं के, आपके पूरा science कंप्लीट हो गया है, maths कंप्लीट हो गया है, english कंप्लीट हो गया है, एसएसटी कंप्लीट हो गया है ना। हिंदी और संस्कृत हम नहीं दे पाए क्योंकि हमारे पास क्या थी, समय की कमी थी और हम जो चाहते थे कि आपको जो दे हम बेहतर दे, है ना। ये नहीं कि आपको हिंदी पढ़ा दिया लेकिन आपको उसकी पूरी एनालिसिस नहीं दे पा रहे, संस्कृत पढ़ा दिया लेकिन पेपर पे टाइम पे खत्म नहीं कर पा रहे। इसलिए हमने शुरुआती दौर पर क्या किया, आपके जो मेन सब्जेक्ट्स थे उसको शुरू किया और ये संभव है कि अगले वर्ष, अगले शैक्षणिक सत्र में हम पूरी चीज़ें फिर से चालू करेंगे, ठीक है। तो आप अभी दसवीं में हैं, ग्यारहवीं में भी जाएंगे, तो हमें पूरी आशा है कि आप Abhipsa के साथ इस तरह का जुड़े रहेंगे और हमारी पूरी टीम डेडिकेटेड होकर आपके लिए काम करेगी, ठीक है बच्चों। याद रखना कि एग्जाम अभी चालू होने वाला है और एग्जाम अभी खत्म जब तक नहीं होगा हम आपके साथ रहेंगे, आपके पेपर तक हम आपका साथ देंगे और जिस दिन पेपर दिला के आओगे उस दिन ही जब पूरा खत्म होगा उस दिन भी, उसी दिन हम चैन से बैठेंगे, ठीक है। तो आपका पेपर के साथ ये मेरा पेपर भी है, मेरी पूरी टीम का पेपर है। तो अब देखते हैं कि कितने मार्क्स किसके आते हैं। और बच्चों अपनी तैयारी कैसी चल रही है बिल्कुल कॉल करके बताना, कमेंट में बताना और जो भी डाउट है उसको क्लियर करते चलो, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक मेरे बच्चों, अब हम मिलेंगे पेपर एनालिसिस में, तब तक पूरे चैप्टर को अच्छे से एनालिसिस करो और पढ़ते रहो, लिखने की प्रैक्टिस करते रहो। Thank you.